अच्छा देखें, अच्छा सुनें, चैनल पर आप सब का स्वागत है मेमोरी कमजोर हो और हमने एक्जाम हो तो हर किसी के भी तनाव होना स्वाविक है पर इस बार हम आप सब के लिए कुछ सरल मंत्र और कुछ ऐसे टिप्स लेकर आए हैं जो आपके और आपके साथियों के लिए बहुत उप्योगी सीध हो सकते हैं तो आएए जानते हैं मंत्र और किप्स ग्यान केंद्र पर पीले रंका ध्यान करना चाहिए महाप्रांध्वनी करनी चाहिए नाक से स्वास बाहर निकालते हुए ब्रहमर की तरह नाक से गुंजन करना चाहिए पांच-पांच मिनिट दिन में दो पार ज्ञान मुद्रा करनी चाहिए पुर्वदिशा की ओर मुख करके पढ़ाई करनी चाहिए पढ़ाई सुबह पांच बजे से आठ बजे तक करने से जल्दी वै जादा अच्छे से याद होता है ओम रिंग स्रिंग क्लिंग प्लूम एन नमे है दिर्ग स्वास प्रेक्षा करनी चाहिए ओम एन रिं स्रों वद वद वागवादिनी भगवती सरस्वताई नमे है सुबह उठने के बाद शशांकाशन करना चाहिए ओम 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 लाबद उचारन करना रात में पुर्व की ओर सिर करके सोना चाहिए बारा बजे तक सो जाना चाहिए ओम एन सरस्वताई एन नमे है हमेशा कमर सीधी रखकर बैठना चाहिए रात को सोते समय अनुप्रेक्षा भावना या विधायक चिंतन करना चाहिए जैसे मेरी स्मृती अच्ची है, मेरी स्मृती भड रही है, मुझे याद रहता है आदी आदी आप सब इन छोटे-छोटे मंत्र और टिप्स को अपना कर सपलता प्राप्त करें और इसी मंगल कामना के साथ आप सब को धन्यवाद फिर एक नया टोपिक लेकर आएंगे आप सब के लिए अब दिजी इजाज़त, नमस्कार अच्छा देखें अच्छा सुने अच्छा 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 अच्छा